Dhirubhai Ambani एक दूरदर्शी भारतीय उद्यमी थे जिन्होंने भारतीय व्यापार परिदृश्य में क्रांति ला दी और भारतीय व्यापार इतिहास में सबसे प्रतिष्ठित शख्सियतों में से एक बन गए। 28 दिसंबर 1932 को Gujarat के Chorwad में जन्मे Dhirubhai Hirachand Gordhanbhai Ambani और Jamnaben Ambani की पांच संतानों में से तीसरे थे। उनके पिता एक स्कूल शिक्षक थे और परिवार साधारण परिस्थितियों में रहता था। Dhirubhai का प्रारंभिक जीवन महत्वाकांक्षा और सफलता के लिए निरंतर प्रयास से चिन्हित था। सीमित संसाधनों के बावजूद उन्होंने छोटी उम्र से ही उद्यमशीलता की भावना प्रदर्शित की। वह सत्रह साल की उम्र में एक trading firm में clerk के रूप में काम करने के लिए Aden, Yemen चले गए। इस समय के दौरान उन्हें व्यवसाय और व्यापार में बहुमूल्य अनुभव प्राप्त हुआ, जिसने बाद में उनके करियर को आकार दिया। उन्नीस सौ अट्ठावन में Dhirubhai भारत लौट आए और रुपये की मामूली पूंजी के साथ अपना खुद का व्यवसाय Reliance Commercial Corporation शुरू किया। पंद्रह हजार उन्होंने Aden में commodity trading में प्राप्त अपने अनुभव का लाभ उठाते हुए मसालों और सूत का व्यापार करना शुरू किया। हालांकि उन्हें असली सफलता 1960 के दशक में मिली जब उन्होंने कपड़ा उद्योग में कदम रखा। Dhirubhai ने कपड़ा उद्योग में विकास की संभावनाओं को देखा और 1966 में नरोदा, अहमदाबाद में पहली कपड़ा मिल की स्थापना की। इससे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड आरआईएल की शुरुआत हुई, जो अंततः भारत में सबसे बड़े समूहों में से एक बन गई। उनके नेतृत्व में रिलायंस ने पेट्रोकेमिकल, रिफाइनिंग, दूरसंचार और खुदरा जैसे विभिन्न क्षेत्रों में अपने परिचालन का विस्तार करते हुए तेजी से विकास किया। Dhirubhai की सबसे उल्लेखनीय विशेषताओं में से एक भारत के जटिल विनियामक वातावरण को नेविगेट करने और अपने लाभ के लिए सरकारी नीतियों का लाभ उठाने की उनकी क्षमता थी। वह लाइसेंस, परमिट और अनुबंध हासिल करने में माहिर थे, अक्सर व्यापारिक सौदों को सुविधाजनक बनाने के लिए अपने राजनीतिक संबंधों का उपयोग करते थे। अपने तरीकों के लिए आलोचना का सामना करने के बावजूद वह विकास और विस्तार की अपनी खोज में अविचल रहे। Dhirubhai की नेतृत्व शैली की विशेषता साहस, जोखिम उठाना और नवीनता थी। वह सीमाओं को आगे बढ़ाने और पारंपरिक ज्ञान को चुनौती देने में विश्वास करते थे। विकास की कोई सीमा नहीं है का उनका मंत्र रिलायंस की विस्तार रणनीतियों के लिए मार्गदर्शक सिद्धांत बन गया। उनके नेतृत्व में रिलायंस अपनी महत्वाकांक्षी परियोजनाओं के लिए जाना जाने लगा, जैसे जामनगर में दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी का निर्माण और रिलायंस कम्युनिकेशंस के माध्यम से भारत के पहले राष्ट्रव्यापी मोबाइल नेटवर्क का रोल आउट।
हालाँकि, Dhirubhai की सफलता विवाद से रहित नहीं थी। उन पर अक्सर स्टॉक की कीमतों में हेरफेर और एकाधिकारवादी व्यवहार सहित अनुचित व्यावसायिक प्रथाओं में शामिल होने का आरोप लगाया गया था। राजनेताओं और सरकारी अधिकारियों के साथ उनके घनिष्ठ संबंधों ने भी साठगांठ वाले पूंजीवाद पर सवाल उठाए। इन चुनौतियों के बावजूद Dhirubhai रिलायंस को एक वैश्विक शक्ति बनाने के अपने मिशन पर दृढ़ रहे। Dhirubhai का प्रभाव व्यापार जगत से परे तक फैला हुआ था। वह एक करिश्माई नेता थे जिन्होंने अपने कर्मचारियों और अनुयायियों के बीच वफादारी और भक्ति को प्रेरित किया। उनकी फटेहाल से अमीर बनने की कहानी ने लाखों भारतीयों, विशेषकर विनम्र पृष्ठभूमि वाले लोगों की कल्पना पर कब्जा कर लिया, जिन्होंने उन्हें आशा और अवसर के प्रतीक के रूप में देखा। अपने व्यापारिक कौशल के अलावा Dhirubhai अपनी परोपकारी गतिविधियों के लिए जाने जाते थे। वह समाज को वापस लौटाने में विश्वास करते थे और विभिन्न शैक्षिकी, स्वास्थ्य देखभाल और सामुदायिक विकास पहलों का समर्थन करते थे। उन्नीस सौ छियानवे में स्थापित धीरूभाई अंबानी फाउंडेशन सामाजिक जिम्मेदारी की उनकी विरासत को आगे बढ़ा रहा है। Dhirubhai के जीवन को कई प्रशंसाओं और सम्मानों से चिन्हित किया गया था। भारतीय अर्थव्यवस्था और समाज में उनके योगदान के लिए उन्हें मरणोपरांत 2016 में भारत के दूसरे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। उनकी उद्यमशीलता यात्रा न केवल भारत में बल्कि दुनिया भर में महत्वाकांक्षी उद्यमियों और व्यापारिक नेताओं को प्रेरित करती रहती है। Dhirubhai Ambani का 6 जुलाई 2002 को निधन हो गया, लेकिन उनकी विरासत रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के माध्यम से जीवित है।